आइए दोस्तों, आपको कुछ अलग तरीके से बताते हैं कि pass ka vilom Shabd kya होता है और आज के इस वीडियो के अंदर आपको पास के विलोम शब्द के बारे में हम अच्छे से अच्छी जानकारी देंगे। आप बस वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को दबा दें। हम आपको सबसे पहले बता देते हैं कि विलोम शब्द किसे कहते हैं, ताकि आप पास के विलोम शब्द को अच्छी तरह से याद कर सकें। तो दोस्तों जरा ध्यान से सुनिए कि वे शब्द जो एक दूसरे के विपरीत या उल्टा अर्थ देते हो उन्हें विलोम शब्द कहते हैं। और वहीं पर अगर हम पास के विलोम शब्द की बात करते हैं तो दोस्तों आपको बता देते हैं कि हिंदी व्याकरण के अनुसार pass ka vilom Shabd दूर होता है, यानी दोस्तों pass ka vilom Shabd दूर होता है। और यह आपको अच्छी तरह से याद करना है, जिसके लिए आप भी हमारे साथ दोहराएं कि pass ka vilom Shabd दूर होता है। इसके अलावा दोस्तों अगर आप इन्हें और भी अधिक अच्छी तरह से याद करना चाहते हैं तो आपको पता होना चाहिए कि पास का अर्थ क्या है और दूर का अर्थ क्या होता है। तो आइए दोस्तों अब हम बात करते हैं कि पास का अर्थ क्या होता है। दोस्तों पास का हिंदी में अर्थ होता है नजदीक, यानी जो कुछ नजदीक होता है उसे ही पास होना कहते हैं। और वहीं पर अगर हम दूर के अर्थ की बात करते हैं तो दोस्तों दूर का हिंदी में अर्थ होता है पास न होने वाला या पास न रहने वाला या असमीपस्थ, यानी जो कुछ पास न होने वाला या पास न रहने वाला या असमीपस्थ होता है वही दूर है। तो इस तरह से दोस्तों आपने अब समझा कि पास का अर्थ क्या है और दूर का अर्थ क्या है, तो आप अभी यह और भी अधिक अच्छी तरह से समझ सकते हैं कि pass ka vilom Shabd क्या होता है। तो आइए दोस्तों अपने एक बार इसके बारे में फिर से बात करते हैं कि pass ka vilom Shabd क्या होता है। तो दोस्तों जरा ध्यान से सुनिए कि हिंदी व्याकरण के अनुसार pass ka vilom Shabd दूर होता है, यानी दोस्तों pass ka vilom Shabd दूर होता है। और यह आपको अच्छी तरह से याद करना है, जिसके लिए आप भी हमारे साथ दोहराएं कि pass ka vilom Shabd दूर होता है। तो इस तरह से दोस्तों आज के इस वीडियो के अंदर आपने सीखा कि pass ka vilom Shabd क्या होता है। अगर आपको जानकारी अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को दबा दें।